Hello students, welcome to the channel online study with DK. मैं नीलम, जिनके साथ आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सभी टेट एग्ज़ाम के, हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और काफ़ी बच्चों की जो भी रिक्वायरमेंट है कि आप सीटेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करवाइए, तो बच्चों मैंने जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उन क्वेश्चंस पेपर में से भी कुछ क्वेश्चंस इन्हीं सीरीज़ में ऐड भी किए हैं। और यदि आप चाहते हैं कि सीक्वेंस वाइज हो तो मैं बहुत जल्द ही सीक्वेंस में उन क्वेश्चंस को लेकर के आऊँगी ताकि आपको समझ में आए कि भाई ये प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चंस हैं। तो बाकी लेकिन आ, मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से कुछ क्वेश्चंस इन क्वेश्चन सीरीज़ में लिए भी हैं। तो चलिए आज हम आपकी न्यू सीरीज़ जो कि इलेवन नंबर की है स्टार्ट करते हैं। सबसे आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है आ, वो है वन टू वन एट के फाइव बाई सिक्स के फोर बाई सेवन का फोर अपॉन फाइव आपको फाइंड करना है। क्या है क्वेश्चन आपका? वन टू वन एट के फाइव बाई सिक्स के फोर अपॉन सेवन का फोर अपॉन फाइव क्या होगा? तो देखेंगे सबसे पहले तो ये जो आपके ये जो वर्ड लिखे हुए हैं इन वर्ड का मतलब क्या होता है। इन सभी का मतलब है कि आपको जहाँ पर भी का है वहाँ पर मल्टीप्लाई है और बाकी वन टू वन एट के फाइव बाय सिक्स मतलब जो वन टू वन एट है उसमें भी आपको फाइव बाय सिक्स का मल्टीप्लाई करना है और फिर फाइव बाय सिक्स के फोर बाय सेवन मतलब इसमें भी मल्टीप्लाई करना है। अल्टीमेटली आपको सभी नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई ही करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर वन टू वन एट के फाइव बाय सिक्स के फोर बाय सेवन का फोर अपॉन फाइव। आप इस तरह से इसे सॉल्व करेंगे। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आप इसे कैंसिल कर सकते हैं। Six two time and three time आपका ये कैंसिल हुआ। तो two zero three into four into four upon seven into five. आप सेवन से इसे चेक कर सकते हैं, सेवन से टू टाइम और सेवन से आपका यहाँ पर नाइन टाइम हो जाएगा। तो ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई आपका sixteen upon twenty five, it means that आपका ये हो जाएगा नाइन्टी टू पॉइंट एट। आप इसे मल्टीप्लाई करके डिवाइड लगा लेंगे। तो देखिए क्वेश्चन में आपको किस तरह से दिया हुआ था कि वन टू वन एट के फाइव बाय सिक्स के फोर अपॉन सेवन का four upon five. Next question है कि टू ट्वेंटी फाइव बार नाइन्टी फाइव कितना होता है। अब यहाँ क्या है, टू ट्वेंटी फाइव बार नाइन्टी फाइव कितना होता है। क्वेश्चन का मतलब है कि नाइन्टी फाइव यदि टू ट्वेंटी फाइव बार लिया जाए तब कितना होगा। मतलब सीधी सी बात है कि टू ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई करना है आपको 95 से, तो आपका क्या होगा two one three seven five. क्या क्वेश्चन में बोला गया था कि 95 यदि 225 बार आता है तब आपका कितना आंसर होगा। तो आपने क्या किया, 225 multiply 95 is equals to two one three seven five. Next question है आपका one cube plus two cube plus three cube की पावर वन बाई टू का मान होगा। One cube plus two cube plus three cube की पावर वन बाई टू का मान होगा। सबसे पहले तो ये सभी क्यूब के फॉर्म में है और मैं आप सभी से कहना चाहूँगी तो एटलीस्ट वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक के क्यूब्स आप सभी को याद होने चाहिए ताकि एग्ज़ाम में आप डायरेक्ट इसे सॉल्व कर सके। तो ये हो गया आपका नाइन प्लस ट्वेंटी सेवन की पावर वन बाय टू और यहाँ पर आप नाइन और ट्वेंटी सेवन को ऐड कर सकते हैं जो कि आपका कितना हो जाएगा वन, यहाँ पर भी मैं एक्सप्लेन कर दूँ, वन का क्यूब वन, टू का क्यूब आपका एट होता है, थ्री का क्यूब आपका ट्वेंटी सेवन होता है और ट्वेंटी सेवन और नाइन आप ऐड करेंगे तो आपका कितना होगा थर्टी सिक्स हो जाएगा आपका, और ये वन बाय टू और थर्टी सिक्स मतलब सिक्स की power two into one by two और आपका ये टू से टू कैंसिल, तो आपका आंसर हुआ सिक्स। तो देखिए जब भी आपको क्यूब के क्वेश्चंस आते हैं तो आप वन से लेकर के ट्वेंटी फाइव तक के क्यूब और वन से लेकर के ट्वेंटी फाइव तक के स्क्वायर आप याद कर लें ताकि आप क्वेश्चंस में कोई भी मिस्टेक ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका x raise to the power five by seven divide x raise to the power twelve by seven का फॉर्म होगा। अब यहाँ पर डिवाइड है, आधार दोनों का समान है और डिवाइड का साइन है, तो जब भी इस तरह की कंडीशन होती है तो जो घातें होती हैं वो हमारी सब्सट्रैक्ट हो जाती हैं, हम उन्हें घटा देते हैं। ये आपका एक फॉर्मूला है जो कि आधार और घातांक वाले पार्ट में है, तब हम देखेंगे इसे। तो आपका क्या होगा इसके अकॉर्डिंग x की power five by seven minus twelve upon seven, क्या हुआ जो घातें थी वो आपकी घट जाएंगी और यहाँ पर कितना होगा five minus twelve upon seven मतलब minus seven upon seven, minus seven क्योंकि ट्वेल्व में आपका माइनस का साइन है इसलिए यहाँ माइनस हुआ, ये आपका कैंसिल हुआ, तो x की पावर माइनस वन और x की पावर माइनस वन मतलब आपका आंसर हुआ वन अपॉन एक्स। जब भी माइनस में पावर हो और उसे हम पॉजिटिव करते हैं तो हम उसे न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में कन्वर्ट कर देते हैं। दो संख्याओं के लघुत्तम समावर्तक व महत्तम समावर्तक का गुणनफल 72 है, यदि एक संख्या 6 है तो दूसरी संख्या होगी। दो संख्याओं के लघुत्तम समावर्तक व महत्तम समावर्तक का गुणनफल 72 है। अब आपका जो लघुत्तम समावर्तक है और महत्तम समावर्तक है उसमें हमने इस फॉर्मूले को देखा था कि लघुत्तम समावर्तक गुणित महत्तम समावर्तक बराबर पहली संख्या इंटू आपकी दूसरी संख्या, मतलब इनमें से कोई तीन की भी यदि आपको वैल्यू दी हुई है तो आप फोर्थ वाले जो भी पार्ट है उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक का आपका गुणनफल दिया हुआ है सेवेंटी टू और बोला गया है कि एक संख्या है आपकी सिक्स, तब आपकी दूसरी संख्या क्या होगी। तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधे इस सिक्स से आप सेवेंटी टू में डिवाइड लगा दे तो seventy two upon six equal आपकी दूसरी संख्या। तो आप डिवाइड लगाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, सिक्स से ये one time and two time, तो आपकी जो दूसरी संख्या हुई वो आपकी क्या हो जाएगी यहाँ से ट्वेल्व। तो जब भी इस तरह के कोई क्वेश्चन हो कि आपको तीनों में से कोई भी, चारों में से कोई भी तीन की यदि वैल्यू दी हुई है तो आप एक किसी नंबर को फाइंड कर सकते हैं। नाइन अपॉइंट ट्वेल्व का सरलतम रूप होगा। अब यहाँ पर सरलतम रूप का क्वेश्चन है और सरलतम रूप से एक क्वेश्चन हमेशा आता है, सिंपलेस्ट फॉर्म करना। तो आप सबसे पहले सरलतम रूप मतलब क्या होता है, जितना हो सके तब तक इसे कैंसिल करना कि इनका कैंसिलेशन आपका बिल्कुल फिर हो ही ना आगे। तो आप देखेंगे नाइन अपॉइंट ट्वेल्व जो इसमें कोई कॉमन पार्ट बचे ही नहीं, इसमें कोई कॉमन पार्ट नहीं हो और यदि हो तो सिर्फ वन हो, ठीक। तो हम थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री और फाइव ऐसे नंबर हैं, यदि आप इसमें कॉमन लें तो या तो ये वन से ही डिवाइड होंगे या खुद से डिवाइड होंगे। तो है, हम यहाँ पर इसका जो सरलतम फॉर्म होगा वो थ्री अपॉन फोर, मतलब ऐसे पार्ट जो कि खुद से ही डिवाइड हो या फिर वन से डिवाइड होंगे तब वो उसका सरलतम रूप होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटे तो संगत कोणों के प्रत्येक युग में दोनों कोण होते हैं। अब यहाँ पर बात हो रही है कि यदि दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदा रेखा काटे तो संगत कोणों के प्रत्येक युग में दोनों कोण बराबर होते हैं। अब यहाँ पर बात हो रही है कि संगत कोण के प्रत्येक युग्म में आपके दोनों कोण किस तरह के होंगे। तो आप इस प्रॉपर्टी को आप वहाँ से देखें कि संगत कोण क्या होते हैं और फिर मुझे इस क्वेश्चन का आप मुझे वहाँ से आंसर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number next, angle of A is equals to आपका सेवेंटी फाइव है तथा सी ई आपका पैरेलल है बी ए के। यदि angle E C D equal होगा फोर्टी डिग्री के तो आप ए सी बी का आपका मान होगा। यहाँ पर आप इस डायग्राम को देखें, मैंने यहाँ एक डायग्राम भी बनाया हुआ साथ में। तो एंगल ए जो है वो आपका 75 डिग्री है और E C D, E C D जो है आपका 45 डिग्री है और ए सी बी हमें यहाँ से फाइंड करना है। अब ए सी बी फाइंड करना है मतलब इस एंगल को फाइंड करना है और इस एंगल को फाइंड करने के लिए सबसे पहले तो हम लेंगे एंगल ए सी ई और एंगल ई सी डी ई का एडिशन, जो कि आपके किस तरह के एंगल होंगे 180 डिग्री के। तो आप यहाँ देखेंगे कि सबसे पहले तो जो एंगल ए है वो है आपका 75 डिग्री और एंगल ए सी ई जो है वो भी आपका 75 डिग्री होगा। मतलब आपका ये वाला जो एंगल है वो भी 75 डिग्री होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये किस तरह के एंगल है, एकांतर कोण है। किस तरह के कोण है ये, एकांतर कोण है। अब जो एंगल ए सी ई है, एंगल ए सी ई है प्लस एंगल यदि ई सी डी ई लेते हैं, क्योंकि एक ही लाइन पर बनने वाले जो एंगल हैं वो 180 डिग्री के होंगे, तो 75 डिग्री प्लस 45 डिग्री आपका ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ से वन एट ए सी डी ई और प्लस आपका ए सी बी, आपका ये वाला भी जो एंगल होगा यहाँ पर ए सी बी वो 180 डिग्री का होगा। और इन दोनों की मेज़रमेंट आपको कितनी दी हुई है, 75 और 45, और यहाँ पर हमने ले लिया ए सी बी। तो हम इन दोनों को यदि ऐड करते हैं, ये आपकी 40 दी हुई है, आप इन दोनों को ऐड करें और 180 में से यदि माइनस कर दें तब आपका जो आंसर होगा 120। आपकी जो मेज़रमेंट है ये 45 दी हुई है, ई सी डी आपकी 45 है, 45 है, तो अब आप यहाँ से 125 लेने माइनस करेंगे तो आपको यहाँ पर 65 डिग्री, मतलब ए सी बी जो है आपका यहाँ से कितना हो जाएगा 65 डिग्री। आप देखेंगे कि जो एकांतर कोण की प्रॉपर्टी है और लीनियर प्रॉपर्टी है उन दोनों को मैंने यूज़ करते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि त्रिभुज ए बी सी में डी ई पैरेलल है बी सी के, यदि A D equals to one centimetre and B D equals to two centimetre तथा A E equals to two centimetre हो तो ए सी की लंबाई होगी। अब यहाँ पर क्वेश्चन में आपको त्रिभुज ए बी सी में डी ई जो है, आप यहाँ पर त्रिभुज देखेंगे ए बी सी है और डी ई जो है पैरेलल है यहाँ पर बी सी के, और ए डी की लंबाई वन है, बी डी की लंबाई टू है, ए ई की लंबाई टू सेंटीमीटर है, तो आपको ए सी की लंबाई फाइंड करनी है। तो आपने ट्रायंगल की इस तरह की प्रॉपर्टी पढ़ी हुई है, A E upon E C equals to A D upon D V. अब आपकी ए ई की वैल्यू टू है, ई सी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, ए डी की वैल्यू आपकी वन है और ये आपकी टू है, तो E C is equals to आपका कितना होगा, फोर सेंटीमीटर। तो आप जो इस टाइप के क्वेश्चंस हैं इनमें जो भी प्रॉपर्टीज़ लग रही हैं इन प्रॉपर्टीज़ को एक अलग से पेपर पे नोट डाउन कर लें ताकि एग्ज़ाम के टाइम पर आप रीड कर सकें। तो आपके आज के सारे जो क्वेश्चंस थे इस तरह से थे कि बेसिक भी थे और कुछ डिफरेंट टाइप के भी थे। आपकी इस तरह से क्वेश्चन सीरीज़ आती रहेंगी और आप सभी क्वेश्चन सीरीज़ को अच्छे से सॉल्व करते रहें।